आपने दृश्यम फिल्म तो ज़रूर देखी होगी, जहां पर एक युवक की हत्या हो जाती है, उसके बाद जो हीरो होता है फिल्म का वो उसका शव को गाड़ देता है पुलिस स्टेशन के नीचे। कारण कारण ये कि पुलिस कहीं पे भी ढूंढेगी लेकिन कम से कम अपने पुलिस स्टेशन के नीचे नहीं ढूंढेगी। और कुछ ऐसा ही हुआ Kanpur में। Kanpur में भी यहाँ पर एक जिम ट्रेनर द्वारा एक युवती की हत्या की जाती है और उसके बाद उसके शव को डीएम कंपाउंड में गाड़ दिया जाता है। कौन सी वो जगह है, हम वहीं पे मौजूद है, आपको दिखाते हैं कि देखिए यही यहाँ से डीएम का आवास शुरू हो जाता है और इसके ठीक बगल में जो आप देख रहे हैं ये लाल रंग की बिल्डिंग, ये ऑफिसर्स क्लब है जहाँ पर अधिकारी लोग आते हैं और यहाँ पर आ, अपना जो भी गेम्स होता है उसको खेलते हैं। और इसी के अंदर ले जाकर उसने शव में आ, शव को गाड़ दिया था और थोड़ा बहुत नहीं बल्कि आठ से दस फीट का गड्ढा खोद के डाला था। सवाल बहुत सारे खड़े हो रहे हैं कि आखिर यहाँ पे अंदर कैसे गया, वो गाड़ी में लेके कैसे गया, क्योंकि जिस तरह से बताया जा रहा था वो ये बताया जा रहा था कि यहाँ पर वो जब गए थे तो कार लेके गया था और कार में शव था और कार को छोटे से गेट से लेके अंदर चले गए थे। गेट से अंदर लेके कैसे गए थे वो भी हम आपको दिखाएंगे, लेकिन सबसे पहले आपको वो दिखाते हैं वो जगह कि जहां पर वो जो गड्ढा है जो आप देख रहे हैं इस समय, ये वही गड्ढा है तकरीबन आठ से दस फीट का, जिसको कि यहाँ पर जो आरोपी है उसने ऐसा बताया जा रहा है कि उसने यहाँ पे खोदा था और जिस गेट से गाड़ी लेकर गए थे उस पे सबसे ज़्यादा सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि पुलिस का ये कहना था कि जो गेट है उसी से गाड़ी गई थी। और आपको हम वो दिखा देते हैं कि कौन सा वो गेट है जिससे गाड़ी गई थी। ये गेट है जिसको कि यहाँ पर दिखाया जा रहा है कि इससे गई थी। यहाँ पर अगर नापेंगे तो यहाँ पर नापने पे हम दिखाएं आपको तो बहुत कम है। क्यों? क्योंकि नीचे ये पत्थर है। यहाँ से अगर नापा जाए तो यहाँ से लेके जो पूरा है ये एक हजार सात सौ छिहत्तर, एक हजार छह सौ छिहत्तर ये पूरी चौड़ाई है। और जो गाड़ी बताई जा रही है वो गाड़ी आई टेन बताई जा रही है और गाड़ी आई टेन की जो चौड़ाई है वो सोलह सौ अस्सी एम एम है। तो सबसे बड़ा सवाल ये कि जो सोलह सौ छिहत्तर एम एम है, सोलह सौ छिहत्तर एम एम की जगह से सोलह सौ अस्सी एम एम की गाड़ी कैसे चली जाएगी? और ये तब है जबकि जो उसके साइड के जो शीशे होते हैं उसको अभी हम लोगों ने नहीं जोड़ा है। तो ये देखने में बिल्कुल भी ऐसा संभव नहीं लग रहा कि यहाँ से इस गेट से गाड़ी अंदर चली गई हो और गाड़ी अंदर जाने के बाद शव को उतारा गया हो और उसके बाद गड्ढा खोदा गया हो। सबसे बड़ी बात ये आठ से दस फीट का गड्ढा किसी भी इंसान के लिए आसान नहीं है, क्योंकि यहाँ पर आठ से दस फीट का गड्ढा कहीं पे भी खोदना होगा तो कम से कम डेढ़ से दो घंटे किसी भी व्यक्ति को लगेंगे और शायद ज़्यादा लगेंगे। लेकिन पुलिस का कहना है कि वो बीस मिनट में ही बाहर आ गया था और पहले से शायद गड्ढा खोद के रखा गया था। तो क्या आरोपी पहले से इस पूरे हत्या की प्लानिंग कर रहा था और धीरे-धीरे गड्ढे को खोद रहा था? यही वो सारे सवाल हैं जो लगातार उठ रहे हैं। जो पुलिस की पूरी कहानी है उस पर सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं। लेकिन अब देखने वाली बात ये होगी कि पुलिस ने जांच शुरू कर दी है और अब जांच में आगे क्या निकल के आता है। अनुराग अग्रवाल, TV9, Kanpur.